हेलो फ्रेंट गर्मी में आप लोग बहुत अपनी ख्याल रखे और आज है नवरात्र तो सभी लोग को हैपी नवरात्री माता रणी आप सब की मनुकामना पूर करें आप लोग को सब फलता मिले हर चीजों में और माता रणी मुझे भी अपनी आशिरवात दिये रहें अपन की अपने कैसे तो मैं आज बता रही हूं आप लोगं को हैयर टिप्स ठीक है जिनके बाल बहुत जढ़ते होंगे और फथले होंगे गहनें होंगे और जहरते हूंगा उनके लिए इन जीपिस हैं यह बहुत कारगर हैह आप लोग के लिए आप लेर59 यूज नुर देखिए जींड आपको बता दों मैं अच्छे से तो नीच बता पाँगी लेकिन मुझे जैसे मैं गाउन के तरीके से मैं यूज करती वास है यह आपको को बताऊंगी सिंपली तरीके से तो देखें कराव मैं एक कट्वर ले चुकी हूं आप लोग देख सकते है यह देख लिजे आप आप लोग इवी ओन ठीक है 400 mg में है इसमें से मैं अपनी एर के अनुसार आप लोग यूज करें तो मैं अपने हेर के अनुसार दो ही यूज करती हूं शिर्फ दो कैप्सूल निकाल लोगी तो मैंने कट करके और इसमें से देख सकते हैं मैं निकाल ले रही हूं इस तरह से पूरा इस छोटा बाउल नहीं था इसलिए मैं छोटी बड़े बाउल में यानि कटोरे में ले चुकी हूं तो आप लोग छोटा ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इससे छिक से निचोड़कर करके आप लोग निकाल ले इसमें से अच्छे तरीके से एक या दो कैप्सूल आप लोगी उट कर सकते हैं देखें मैं दूसरा भी निकाल ले रही हूं कि अच्छे देख सकते हैं कि अच्छे बहुत थोड़ा सा हो जाता है उससे कोई दिक्कत नहीं है आप लोग मेरी हेर फॉल बहुत काफी जादा होती थी तो मैं बहुत काफी परिशान थी और मेरे दीदी थी उनका पूरा बाल ठड़ गया तब पूरा दम बिल्कुल टकला हो गई थी तो उन्होंने बहुत महेंगी महेंगी दवाई यूज किया फिर भी उतनी नहीं हो रही थी चित्ता इसे उनको बेनिफिक हुआ तो मुझे लगा कि मैं आप लोग को भी शेयर कर दूँ कि हर सीस्टर चाहती है कि उन इवियोन 400 mg और यह देखिए नारियल को कोकोनट आयल जिससे नारियल तिल भी कहते हैं मैं छोटे साही मंगाली हूं मैं इसमें अपनी हेर अनुसार निकाल लेती हूं कि जरूरी नहीं आप दो चमाज तिन चमाज इतने में आपके हेर पुरी तरह से आपका लग सके उताब ले सकते हैं देखिए मैंने ले लिया है अब दिखाए लिए देता होगा चूकि यह मेरा बाउल है तो मैंने ले लिया है इसमें मैंने 400 mg का इवियोन कैप्सूल लिया पुरी उसमें से और नारियल का देल यानि coconut आयल ले लुए और इसमें दोनों को मिव्क्स कर देती हूं है अच्छे तरीके से आप सब देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है है सब यह दूनों मिक्स हो जाए तो आपको कुछ नहीं करना है वनले आप अपनी एयर में अच्छे तरीके से इसे आप एक करते करते ऐसे यूं लगा लेना आपको आप सब देख सकते हैं कि लग रहे हैं मेरा वीडियो लांबी चला जा रहा है तो अप लोग थोड़ी बहुत कर लीज़ेगा वीडियो को लाष्ट तक देखिए हैं कि इस तरह से जड़ में लगा लेना है आपको पूर रुप से जड़ में जाना चाहिए है और इस तरह से ही आपको यूं उंगली में लगाए जिस तरह है मैंने यूं तच किया और इसमें लेकर करके अच्छा से अपसाम में बैठ करके लगा सकते हैं इस तरह से यूज करके देखिए और इसका रिजल्ट आप मुझे जरूर बताइएगा आप इसे हबते में एक या दो बर लगा सकते हैं आप साम को लगाईएगा और सुबह में हेर वास कर लिजेगा यानि बाल दुब लिजेगा आप लोग और फें बैक साइड में ये ब्लू हाथ में लें अल को और बैक साइड में यूज करके और इस तरह से लगा लें तक कि अच्छे से मिक्स हो जाए पुरे बालों के जड़ में मेरे बहुत छोटे छोटे बाल हो गये थे बहुत पतले हो गये थे मैंने जैसे इसे यूज किया और मुझे बहुत काफी जादा रिजल्ट मिला इससे तो मुझे लगा कि नहीं मुझे और भी सिस्टरों को इससे बताना चाहिए कुछ कैसी को एइर की जरॉस होती है कि आप लोग इससे यूज करिए गा तो अपर आप देहसे हैं मैं चुरी रूप से अच्छे तरह यहाई सेंवालों में लगा चुकी हूं इसे और मैं अपनी अभी हैर को फोल्ड कर ले रही हूं तो प्रेंट आप लोग भी इस तरह से यूज करिएगा आप लोग इवी और 400 mg और इसमें कोकोनट आयल ले लीजेगा चाहे आप कोई भी यूज करते होंगे आयल उसे कोई दिक्कत नहीं है आपको आप ले सकते हैं और इस आप सब्सक्राइब अजब भी उजश करें तो आप लोग रात में करें अच्छा रहेगा आप लोग के लिए रात में से यूज करें और सुबह में आप болches कर लें कि आसनी से अप लोग कर रोग क पिर मिलेंगे नेक्ट्स वीडियो वे तब तक के लिए बाया बाया सभी फ्रेंट को अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग से बीदा लेते हैं तब तक के लिए सब को राम राम पढ़ाम